Welcome to Genius Mentors. Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी? क्लास 8 की आपकी history की बुक जिसका नाम है Our Past-III, इसके चैप्टर नंबर 1 और उसके लेक्चर नंबर 6 पे हम पहुंच चुके हैं। और ये लेक्चर नंबर 6 हम करेंगे। 5 लेक्चर ऑलरेडी इसके कर चुके हैं, जिसमें हमने बहुत सारी बातें सीखी। हमने देखा कि डेट्स history में कितनी इंपॉर्टेंट होती हैं, कितनी नहीं होती हैं। फिर उसके बाद पीरियड्स के बारे में देखा कि कैसे पीरियड्स में डिवाइड किया गया हमारी history को। पहले जेम्स मिल ने डिवाइड किया उसको हिंदू, मुस्लिम एंड ब्रिटिश में। फिर उसके बाद बाकी यूरोपियन हिस्टोरियंस थे, उन्होंने उसको एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न में डिवाइड किया। और हमें वो भी पसंद नहीं आया। हमने बोला कि हम मॉडर्न कैसे हैं, मॉडर्न तो तुम्हारे देश थे, हमारे देश उस टाइम पे मॉडर्न नहीं थे, तो मॉडर्न history क्यों बोलते हैं हम इसे। तो हम कहीं ना कहीं उसको चेंज करके हम पहुंचे कॉलोनियल पे कि हम इसको कॉलोनियल history बोलेंगे, क्योंकि हम उस टाइम पे कॉलोनी थे। किसकी? ब्रिटिश की। अब ये कॉलोनी क्या होती है, इसके बारे में भी हमने बहुत डिटेल में डिस्कस किया था पिछले लेक्चर में, ठीक है। यहां तक हम पहुंचे थे। अब उसके आगे की कहानी हम शुरू करेंगे, लेकिन शुरू करने से पहले आपको ये चैप्टर ओपन करना है। कौन सा? How, When and Where. कौन सी बुक में है? Our Past-III, जो आपकी 8th class की history की बुक है। इसका पहला चैप्टर ओपन कर लीजिए। और इसमें हम आज हम शुरू करने वाले हैं how do we know, कि पिछले 250 साल की history का हमें पता कैसे चलता है, जिसमें ये वाला चीज मैंने आपको बता दी थी और होमवर्क दिया था कि आप सोच के आओ कि इनसे ये जो रिकॉर्ड रखते थे, हमने देखा कि पिछले 250 साल की history का हमें पता कैसे चलता है। तो उसका पता चलने का एक जो इंपॉर्टेंट सोर्स है वो ये है कि जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अपने एक आदत डाली हुई थी कि कोई भी लेटर, कोई भी इंस्ट्रक्शन, कोई भी प्लान या कोई भी पॉलिसी, कुछ भी हो, हर एक चीज वो राइटिंग में करते थे, हर चीज, हर चीज को वो लिख के करते थे। और जो उन्होंने लिखा हुआ है वो आज भी सुरक्षित रखा हुआ है, जिसे हम पढ़ सकते हैं, जिससे हमें पिछले 250 साल के शासन का पता लगता है कि उन्होंने क्या क्या किया। तो कहीं ना कहीं हमें पता लगता है। तो इससे क्या मदद मिली हमें, यह मैंने पूछा था और इसी को आपने बता भी दिया होगा कि इससे हमें history को जानने की मदद मिली और इससे हमें यह सोचने में मदद मिली कि उस टाइम पे क्या-क्या होता था, क्या-क्या नहीं होता था, ये सब आपने जाना होगा, ठीक है। अब यहां तक हम पढ़ चुके हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन प्रोड्यूसेस रिकॉर्ड, और उन्होंने रिकॉर्ड प्रोड्यूस करने शुरू कर दिया क्योंकि ब्रिटिशर्स को लगता था कि राइटिंग जो है बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, प्रशासन का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है राइटिंग, कि हर चीज लिख के करनी चाहिए ताकि किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी हो तो हम दे सकें कि ये चीज इसने बोली थी, उसको हम आसानी से कभी भी बता सकें, उसके ऊपर डिबेट किया जा सके, डिस्कस किया जा सके कि ये चीज यहां से इसने बोली थी, क्यों बोली थी, उससे पूछा जा सके। तो हर चीज को लिख के रखना एक इनकी आदत हो गई थी और धीरे-धीरे ये उनके एडमिनिस्ट्रेटिव कल्चर में आ गया। धीरे-धीरे उनकी संस्कृति में, जो उनकी प्रशासन की जो तौर तरीके थे उसके अंदर ये बस गया कि जो भी चीज करना हो वो लिख के करना है, एक जगह से दूसरी जगह मैसेज देना है, लिख के देना है। तो ये कहीं ना कहीं उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव कल्चर में ये घुस गया था।
अब इसी से हम आगे पढ़ते हैं कि ब्रिटिश ऑल्सो फेल्ट, कि ब्रिटिशर्स को और भी और भी क्या लगता था, that all important documents and letters needed to be carefully preserved. उनको सिर्फ ये नहीं लगता था कि ये सिर्फ लिखना है, उनको ये भी लगता था कि जितने भी इंपॉर्टेंट लेटर्स हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट दस्तावेज हैं, पत्र हैं, उनको क्या करना है, केयरफुली प्रिजर्व्ड, यानी संभाल के उन्हें जमा रखना है, कहीं स्टोर करना है। तो प्रिजर्व रखना भी उन्होंने बोला कि ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। सिर्फ ये नहीं है कि उनको लिखना है, उन्होंने जो उनमें से इंपॉर्टेंट है उनको प्रिजर्व रखना भी उसका एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। उन्होंने बोला कि इनको बड़े ध्यान से, बड़े ध्यान से इनको प्रिजर्व करना है, संग्रह करके रखना है, इकट्ठा करके रखना है। ऐसे ही नहीं फेंक देना कि काम हो गया काम खत्म, फिर उसके बाद उसको कोई नहीं पूछने वाला। आपने लेटर लिखा, ठीक है, लिखने की आदत तो डाली, लेकिन उसके साथ साथ उनको बचा के भी रखना है, प्रिजर्व करके भी रखना है, सभी डॉक्यूमेंट्स को और लेटर्स को जो इंपॉर्टेंट हो। ठीक है। So they set up record room, और इसको प्रिजर्व करने के लिए, इसको एक जगह संग्रह करके रखने के लिए, इकट्ठा रखने के लिए, बचा के रखने के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिकॉर्ड रूम वो कर दिए, सेटअप कर दिए, रिकॉर्ड रूम बना दिए। और ये रिकॉर्ड रूम कहां बनाए, they attach to all administrative institutions. जितने भी प्रशासनिक संस्थाएं थी, जितने भी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज थे, इंस्टीट्यूशंस थे, उन हर एक के साथ एक एक इन्होंने क्या बना दिया, रिकॉर्ड रूम बना दिया। जहां पे भी कोई इंपॉर्टेंट ऑफिस है उसके साथ में एक रिकॉर्ड रूम बना दिया कि कोई भी लेटर इंपॉर्टेंट हो या कुछ भी हो, आपको यहां पे रिकॉर्ड रूम में रख देना है, उसको संभाल के रखना है ताकि वो डिस्ट्रॉय ना किया जा सके, ताकि उसको आने वाली पीढ़ियां भी पढ़ सके कि क्या क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। जैसे एग्जांपल देखते हैं, ये एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशंस कौन कौन से हैं जहां पर ये रिकॉर्ड रूम सेटअप किया था, उसके एग्जांपल देखते हैं। विलेज का तहसीलदार ऑफिस, विलेज में तहसीलदार का जो ऑफिस है वहां पर रिकॉर्ड रूम सेटअप हुआ। कलेक्टरेट में रिकॉर्ड रूम हुआ जहां पे कलेक्टर बैठता है। कमिश्नर ऑफिस, यहां पे एक रिकॉर्ड रूम सेटअप हुआ। प्रोविंशियल सेक्रेटरिएट्स, जितने भी प्रांतों के सेक्रेटरिएट होते थे, जैसे आज हमारे यहाँ स्टेट होते हैं, इंडिया में क्या अलग अलग स्टेट हैं, ऐसे ही जब ब्रिटिशर्स थे तो उस टाइम पे इंडिया में स्टेट नहीं होते थे, उसको हम प्रोविंस बोलते थे। क्या बोलते थे? प्रोविंस बोलते थे। जैसे हम अलग अलग स्टेट बोलते हैं आज के दिन, ऐसे ही जब ब्रिटिशर्स थे तो उस टाइम पे इनको स्टेट नहीं बोलते थे, वो प्रोविंस बोलते थे। तो उस टाइम पे जो प्रोविंस के जो सेक्रेटरिएट थे उनके सचिवालय जिसे हम कह सकते हैं, तो जो प्रोविंशियल प्रांतीय सचिवालय जिसे हम कहेंगे, उसके साथ भी रिकॉर्ड रूम सेटअप किए। लॉ कोर्ट्स, जितने भी कोर्ट वगैरह होंगे उनके साथ भी रिकॉर्ड रूम सेटअप किए। All had their record room, इन सब के पास अपने अपने रिकॉर्ड रूम इन्होंने बनाए।
सबके अपने रिकॉर्ड रूम हो गए। स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशंस, कुछ एक विशेष संस्थाएं भी बनाई, जैसे लाइक आर्काइव्स एंड म्यूजियम्स, अभिलेखागार और संग्रहालय। उन्होंने बड़े एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन, स्पेशल विशेष इंस्टीट्यूशंस भी उन्होंने बनाए। क्या क्या बनाए? आर्काइव्स जिसे हम बोलते हैं अभिलेखागार, और दूसरा म्यूजियम्स जिसे हम बोलते हैं संग्रहालय। तो ये भी इन्होंने बनाया। वर एस्टेब्लिश्ड, इनको भी इन्होंने स्थापित किया टू प्रिजर्व इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स। जितने भी इंपॉर्टेंट रिकॉर्ड्स हैं उनको प्रिजर्व रखने के लिए, संभाल के रखने के लिए, संग्रह करके रखने के लिए इन्होंने इस तरह के स्पेशल इंस्टीट्यूशंस भी बनाए, जो विशेष अगर हम कहें संस्थान जो पर्टिकुलरली यही काम करेंगे कि इन चीजों को संभाल के रखने का काम करेंगे, तो उस चीज के लिए भी इन्होंने आर्काइव्स बनाए और म्यूजियम्स बनाए, यानी अभिलेखागार बनाए और म्यूजियम बनाए। ठीक है, क्या क्या बनाए इन्होंने? आर्काइव्स और म्यूजियम, ये दोनों चीजें इन्होंने बनाए। किस चीज के लिए बनाए? ताकि जो भी इंपॉर्टेंट लेटर है, डॉक्यूमेंट या कुछ भी है, उसको संभाल के रखा जा सके। तो उसको संभालने के लिए एक अलग से इंस्टीट्यूशन डिपार्टमेंट बना दिया कि ये तुम्हारा काम है, तुम इनको संभाल के रखो। ठीक है, ये इस तरह की चीजें भी इन्होंने बनाई। लेटर्स एंड मेमोज, जितने भी लेटर्स और memos that moved from one branch of the administrator to another, जितने भी लेटर्स और मेमोज थे, जितने भी पत्र हो गए या ज्ञापन हो गए, जो किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन की एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में भी जा रहे हैं, एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में भी जा रहे हैं। जैसे हो सकता है ये अकाउंट्स ब्रांच है, यहाँ पे सारा अकाउंट का काम होता है, इस साइड टेक्निकल ब्रांच है, यहाँ सिर्फ टेक्निकल का काम होता है। तो अकाउंट से टेक्निकल ब्रांच में कोई लेटर गया या टेक्निकल से अकाउंट में कोई भी लेटर गया, एक दूसरे ब्रांचेज में भी ये लेटर आते जाते रहते हैं, मेमोज आते जाते रहते हैं। तो जितने भी लेटर और मेमोज थे जो किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि प्रशासन के एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में गए in the early years of nineteen century, nineteen century के शुरुआत में जितने भी ये गए, can still be read in the archives, इनको आज भी पढ़ा जा सकता है आर्काइव्स में जाके। तो आपको समझ में आया आर्काइव्स का क्या इंपॉर्टेंस था? जितने भी लेटर थे, जितने भी मेमोज थे, सबको संभाल के रखते थे। और 19वीं शताब्दी की शुरुआत है। अभी नाइनटीन सेंचुरी का क्या मतलब है? मैं अगर बोल रहा हूं नाइनटीन सेंचुरी, इससे आप क्या समझते हैं? 19वीं शताब्दी को आप क्या कहेंगे? कौन सा पीरियड था? 19वीं शताब्दी का मतलब हुआ 1801 से लेके 1900 तक का टाइम। ये हमारा 19वीं शताब्दी है, ये हमारा 19वीं शताब्दी है। ठीक है, ध्यान रहेगा। 19वीं शताब्दी का नाम है, मतलब हो जाता है कि 1801 से लेके 1900 इस पीरियड में। ठीक है, जैसे अभी हम 2022 की बात कर रहे हैं तो 2022 क्या है? ये हमारी 21वीं शताब्दी है, ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है।
ये हमारी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी है। तो नाइनटीन सेंचुरी का क्या मतलब हुआ? नाइनटीन सेंचुरी का मतलब हुआ 1801 से लेके 1899 का जो टाइम है, 1801 से लेके 1899 का जो टाइम है, इसको हम बोलते हैं नाइनटीन सेंचुरी या उन्नीसवीं शताब्दी। तो इसके शुरुआत में यानी कि 1801 से लेके 1801 से लेके 1801 से लेके 1830-35 तक भी अगर हम देखें, जो इस टाइम पे इन्होंने एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच में लेटर भेजे, उनको आज भी पढ़ा जा सकता है, आज भी पढ़ा जा सकता है। क्यों पढ़ा जा सकता है? क्योंकि वो आर्काइव्स में रखे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने उसको आर्काइव्स में रख दिया। तब आपको समझ में आया होगा ये आर्काइव्स और म्यूजियम इतने स्पेशल क्यों बने, क्योंकि इन्होंने सब चीजों को संभाल के रखा। ये स्पेशल इंस्टीट्यूशंस थे, विशेष इसी काम के लिए बनाए गए थे कि आपको चीजों को संभाल के रखना। तो इन्होंने उस टाइम के लेटर्स भी, यानी 1800 के आसपास जो लेटर्स गए, नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में जो लेटर गए, उनको हम आज भी पढ़ सकते हैं इन आर्काइव्स में जाके, अभी लेखागारों में जाके। You can also study the notes and reports that district officials prepared. आप उन नोट्स को या उन रिपोर्ट्स को भी पढ़ सकते हो जिनको डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल यानी जिला अधिकारियों ने बनाया होगा उस टाइम पे। और द इंस्ट्रक्शंस एंड डायरेक्टिव्स, या फिर उन आदेशों को, उन निर्देशों को भी हम पढ़ सकते हैं that were sent by officials at the top provincial administration, जिसने जो किसके द्वारा भेजे गए थे, जो ऊपर जो अधिकारी बैठे हुए हैं, टॉप पे जो अधिकारी बैठे हैं, उनके द्वारा किसको भेजे गए हैं, तो बेसिकली प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेटर को, प्रांतीय अधिकारियों को। प्रांतीय अगर हम देखें, प्रांत में जो एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, प्रशासनिक अधिकारी हैं, उनको जो भी डायरेक्शंस भेजे, जो, जो भी अगर हम कहें डायरेक्शंस के साथ साथ इंस्ट्रक्शंस भेजे, उनको भी हम पढ़ सकते हैं। ठीक है, टॉप मतलब सेंटर, ठीक है, यहाँ पे सेंटर से नीचे अलग अलग स्टेट हैं बहुत सारे, उन स्टेट को जो भी चीजें भेजी, चाहे वो इंस्ट्रक्शन हो, निर्देश हो या फिर डायरेक्टिव्स हो, तो कुछ भी उन्होंने भेजा हो, यानी कि अगर हम इसको बहुत सिंपल शब्दों में समझें कि कोई भी लेटर, कोई भी मेमो, कोई भी डायरेक्टिव, कोई भी इंस्ट्रक्शन या कोई भी कागज का टुकड़ा जिस पर कुछ लिख के भेज दिया, एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस में गया, तो वो चीज आज भी पढ़ी जा सकती है कहीं ना कहीं इन आर्काइव्स के द्वारा। इन आर्काइव्स में जाके आज, आज के दिन आप भी पढ़ सकते हो इन सारी चीजों को। In the early years of nineteen century, 19वीं शताब्दी की शुरुआत में these documents were carefully copied out. ये जो जितने भी डॉक्यूमेंट थे, चाहे लेटर हो, मेमो हो, चाहे कुछ भी हो, ये सारे डॉक्यूमेंट्स को बड़े ध्यान से इनकी नकल बनाई जाती थी, कॉपी की जाती थी, कॉपी की जाती थी and beautifully written by calligraphist, calligraphist, और इनको बड़े सुंदर तरीके से कैलीग्राफिस्ट के द्वारा लिखा जाता था। अब ये कैलीग्राफिस्ट क्या होता है?
कैलीग्राफिस्ट क्या होता है? ग्राफिस्ट जहां पे भी आता है, ग्राफ जहां पे भी वर्ड आता है उसका मतलब होता है लिखना। ग्राफ का मतलब, ग्राफेन बेसिकली एक वर्ड है, उससे बना है ग्राफ, ठीक है। ग्राफ का मतलब होता है बेसिकली लिखना, राइट। ग्राफेन का मतलब होता है राइट, ठीक है, उसी से ग्राफ आया। तो वो जो लिखता है वो हो गया ग्राफिस्ट। कोई भी कुछ भी चीज लिखता है वो हो गया ग्राफिस्ट। ग्राफिस्ट हो गया लिखने वाला, लेकिन सुंदर लिखने वाला हो गया कैलीग्राफिस्ट। तो जहां पे भी शब्द के शुरुआत में आपको कैली वर्ड दिखाई दे जाए, उसका कहीं ना कहीं सुंदरता से कोई लेना देना होता है, ठीक है। तो ग्राफिस्ट होता है लिखने वाला, कैलीग्राफिस्ट होता है सुंदर तरीके से लिखने वाला, जो अच्छे तरीके से लिखता है। तो जितने भी अगर हम कहें पेंटर हैं या कोई भी अच्छे सुंदर तरीके से लिखता है, डिजाइन, डिजाइनिंग में लिखता है, उसको हम कैलीग्राफिस्ट बोलते हैं, ठीक है। तो ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते थे, और किसमें, नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में, नाइनटीन सेंचुरी कब, 1801 से निन्यानवे के, 1900 के बीच की बात बोल रहा हूं। तो उसकी शुरुआत में यानी 1801 या 1810 के आसपास जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते थे उनकी नकल बनाई जाती थी, यानी कॉपी की जाती थी। अब कॉपी करने के लिए फोटोकॉपी तो मशीन थी नहीं, कौन करता था, तो वो की जाती थी किसके द्वारा, कैलीग्राफिस्ट के द्वारा, जो सुंदर हैंडराइटिंग में लिख सकते हैं। तो उनके द्वारा क्या किया जाता था, ब्यूटीफुली मतलब सुंदरता से उसको लिखते थे। जो भी लेटर भेजा है उसकी कॉपी रखने के लिए उसको बड़ी सुंदर हैंडराइटिंग में लिखा जाता था, ठीक है। ये चीज हमने देखी। चलो, that is by those who specialized in the art of beautiful writing. Calligraphist की मीनिंग बताया हुआ है कि वो जो जिन्होंने विशेषता हासिल की या फिर जो विशेषज्ञ बन गए हैं किस चीज के, ब्यूटीफुल राइटिंग के, कि अच्छी हैंडराइटिंग के जो विशेषज्ञ हैं, जो उसमें स्पेशलाइज्ड हो गए हैं, जो उसमें एक्सपर्ट हो गए हैं अच्छी राइटिंग में, उनको क्या बोला, कैलीग्राफिस्ट बोला। ये मीनिंग मैंने आपको बता दिया वैसे भी, ठीक है। तो नाइनटीन सेंचुरी की शुरुआत में जितने भी लेटर वगैरह कुछ भी होता था उसकी कॉपी बना के रखते थे, लेकिन कॉपी कौन बनाएगा, कैलीग्राफिस्ट। अपनी सुंदर सुंदर राइटिंग में उसकी कॉपी बना के रखते थे, जिनको हम आज भी आर्काइव्स में जाके पढ़ सकते हैं। लेकिन by the middle of the nineteen century, उसी नाइनटीन सेंचुरी के बीच में आते आते 1850-60 के आसपास आते आते क्या हुआ, with the spread of printing, वहां पर अब प्रिंटिंग शुरुआत हो गई है, कहीं ना कहीं प्रिंटिंग मशीन्स आ गई हैं। अब 18वीं शताब्दी के बीच तक आते आते प्रिंटिंग की शुरुआत हो चुकी है, और प्रिंटिंग की शुरुआत होने के कारण क्या हुआ, multiple copies of these records were printed. अब ये जितने भी रिकॉर्ड्स होते थे उन सबकी बहुत कॉपियां निकाली जाने लगी as proceedings of each government department.
कि जितनी भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की, सरकारी डिपार्टमेंट की जितनी भी कार्रवाई होती थी, जितनी भी अगर हम कहें प्रोसीडिंग्स होती थी, उनकी जितनी भी कार्रवाई होती थी, उसकी कई कई कॉपियां निकालने लगे। क्यों? अब हाथ से लिखना नहीं पड़ेगा, अब इन्हें प्रिंटिंग हो रही है, अपने आप चल रहा है, सब कुछ अपने आप लिखा जा रहा है। तो प्रिंटिंग आने की वजह से अब ये कॉपियां निकालना आसान हो गया, तो इनकी बहुत सारी कॉपीज निकाली जाने लगी। कोई भी अगर प्रोसीडिंग, कोई भी कार्रवाई सरकारी हो रही है, उसकी बहुत सारी कॉपियां निकाली जाने लगी, बहुत सारी मल्टीपल कॉपीज निकाली जाने लगी। या आप, फोटो में देख सकते हो, National Archive of India that came up in 1920s, basically 1926 में आया था। 1926 से भी पहले ही बन गया था ये, 1870s के आसपास ये बन गया था ऑलरेडी, लेकिन 1926 में ये अपनी जगह पे जहां पे आज है वहां शिफ्ट हुआ था, इसीलिए इसने 1920 लिखा है। ठीक है, तो 1926 में ये बिल्डिंग हमारी तो यहाँ पे जहां पर नई दिल्ली में जहां पे आज ये है वहां पे शिफ्ट हो गया था। कब? 1926 में। इसने ऑलरेडी लिखा है 1920s में, यानी 26 मैंने एग्जैक्ट आपको बता दिया है कि यहाँ पे आ गया था। तो when New Delhi was built, जब नई दिल्ली को बनाया गया 1911 में, अगर हम देखें तो कैपिटल हमारी यहाँ पे नई दिल्ली बनी है। तो जब नई दिल्ली को बनाया गया, National Museum and National Archives were both located close to Viceregal Palace. जो नेशनल म्यूजियम था और जो नेशनल आर्काइव था, इन दोनों को वाइसराय के घर के पास ही बनाया गया। कब? जब दिल्ली बना, यानी कि 1911 के आसपास, जब वाइसराय के घर के आसपास क्या-क्या बनाया, नेशनल आर्काइव को और नेशनल म्यूजियम दोनों को, क्या अगर हम कहें राष्ट्रीय संग्रहालय और राष्ट्रीय अभिलेखागार, इन दोनों को वाइसराय के घर के पास रखा गया। अब वाइसराय के घर के पास अगर कोई बिल्डिंग बना रहे हैं तो सोचो उसकी इंपॉर्टेंस कितनी होगी। This location reflects the importance of these institutions had in British imagination. तो ब्रिटिश जो सोचते थे उसके हिसाब से नेशनल आर्काइव और नेशनल म्यूजियम की कितनी इंपॉर्टेंस होगी, आप इसकी लोकेशन के हिसाब से इस चीज का अंदाजा लगा सकते हो कि ये कितने इंपॉर्टेंट रहे होंगे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमको पता लग गया कि ये हमारा नेशनल आर्काइव और नेशनल म्यूजियम दोनों दिल्ली में है। कहाँ पे है? जो उस टाइम पे वायसराय होता था उसके घर के आसपास बनाए गए थे। इससे हमें यह पता लगता है कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या थी, कि जो यहाँ देश का सबसे बड़ा उस टाइम पे अगर हम कहें कोई, अ, देश के ऊपर जो शासन करने वाला है, जो सबसे बड़े लेवल पे जो ऊपर बैठा हो, उसके घर के आसपास ये चीजें बनाई गई हैं, तो कितनी इंपॉर्टेंट ये होंगी। तो उनके धी-, उनके हिसाब से ये जो आर्काइव्स थे या म्यूजियम थे बहुत इंपॉर्टेंट थे। चीजों को संभाल के रखना, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको संभाल के रखना ब्रिटिशर्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट एक काम था। ठीक है, चलो हम आगे पढ़ते हैं और आगे पढ़ने की कोशिश करते हैं। अब उसके बाद ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, अब कैसे अलग-अलग सोर्स, यहाँ पे बेसिकली आपकी बुक में दो सोर्स दिए हुए हैं, कैसे अलग-अलग तरीके से चीज बताई जाती है। तो ये क्या है, रिपोर्ट्स टू होम डिपार्टमेंट। 1946 में, 1946 में colonial government in India was trying to put down a mutiny. Mutiny क्या होता है?
म्यूटिनी होती है बगावत, ठीक है। मैं इसको जल्दी जल्दी पढ़ूंगा क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा कुछ है नहीं, ये आपको सिर्फ समझना है, मैं आपको बताऊंगा, आप समझ लेना उसको, ठीक है। तो म्यूटिनी का मतलब होता है बगावत। तो 1946 में जब कॉलोनियल गवर्नमेंट क्या कर रही थी, 1946 में एक बगावत हुई थी जो किसने की है, कहां पे, रॉयल इंडियन नेवी, इसकी शिप्स में जो बगावत हुई उसको दबाने का प्रयास कर रही है कॉलोनियल गवर्नमेंट। कॉलोनियल गवर्नमेंट का क्या मतलब है, British government. British government, British government या ब्रिटिश सरकार रॉयल इंडियन नेवी के द्वारा की गई म्यूटिनी को दबाने का प्रयास कर रही है 1946 में। Here is a sample of the kind of reports, यहां पर ये कुछ रिपोर्ट्स हैं जो भेजी गई that got from the different dockyards, अलग अलग बंदरगाहों से भेजी गई रिपोर्ट कहां पर, होम डिपार्टमेंट को भेजी थी सेंटर में, अलग अलग बंदरगाहों ने। तो उस रिपोर्ट में क्या लिखा वो देख लेते हैं कि किस तरीके से उन्होंने अपने वहां के हालात को बताया। बॉम्बे ने क्या बताया, बॉम्बे ने बोला arrangements have been made for the army to take over ships, कि हमने सारे इंतजाम कर लिए हैं, आर्मी जो है इन शिप्स को कभी भी टेक ओवर कर लेगी, आर्मी इन शिप्स को अपने कब्जे में ले लेगी जिनमें जिन्होंने बगावत की है। And establishment, royal navy ships are remaining outside the harbour, और रॉयल नेवी की जो शिप्स हैं वो उनको हमने दूर रखा है अपने हार्बर से और इनके बंदरगाह से, ताकि वो यहां नजदीक ना आ सके। तो यानी कि यहां पर आर्मी ने सही तरीके से संभाल लिया चारी सारी चीजें, अब इस नेवी को हमारे पास तक नहीं आने दे रहे, यहां हमें कोई खतरा नहीं है, ये बताना चाह रहे हैं। चलो अगला देखते हैं, कराची। कराची बंदरगाह वाले क्या बोल रहे हैं कि 301 mutineers are under arrest and a few more strongly suspected are to be arrested. कि इसमें बोला कि 301 जो बगावत करने वाले थे, विद्रोह करने वाले जो लोग थे, उनको तो हमने अरेस्ट कर लिया है, और कुछ लोग जिनके ऊपर हमें सस्पेक्ट है कि ये भी बगावत कर सकते हैं वो भी अरेस्ट हम कर लेंगे, उनको भी अभी हम अरेस्ट कर लेंगे। All establishments are under military guard, और जितनी भी एस्टेब्लिशमेंट हैं वो सारी मिलिट्री गार्ड के अंडर कर दी है, यानी सब सुरक्षित हैं, आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। तो इन्होंने भी होम डिपार्टमेंट में भेज दिया। अब विशाखापट्टनम वालों ने क्या भेजा, उन्होंने भेजा the position is completely under control and no violence is occurred, कि उन्होंने बोला जो कंडीशन है वहां की वो कंप्लीटली अंडर कंट्रोल है, पूरी तरह से नियंत्रण में है और किसी तरह का कोई भी वायलेंस नहीं हुआ है, कोई भी वायलेंस नहीं हुआ है, कोई भी किसी भी तरह का लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं हुआ है। Military guards have been placed on ships, ships पे, नावों पे, जहाजों पे जो रॉयल नेवी की शिप है उसमें मिलिट्री गार्ड्स को बैठा दिया गया है। No further trouble is expected except a few men may refuse to work, कि आगे अब ऐसा कोई भी ट्रबल, कोई भी नुकसान होने की कोई संभावना नहीं है सिवाय इसके कि कुछ लोग काम करने से मना कर दें कि हम काम नहीं करेंगे, ठीक है। इसके अलावा और कुछ नया सस्पेक्टेड नहीं है। तो बेसिकली ये सारी रिपोर्ट्स हैं, ये रिपोर्ट के तरीके होते थे कि कैसे लोग अपनी रिपोर्ट आगे भेजते हैं। तो ये अलग अलग बंदरगाहों ने जब इस तरह का विद्रोह हुआ तो उस टाइम पे होम डिपार्टमेंट ने ये जानने के लिए कि कहां कहां पे क्या चल रहा है, सबसे रिपोर्ट मांगी कि तुम बताओ तुम्हारे यहाँ पे क्या कंडीशन है। तो सभी बंदरगाहों ने अपनी अपनी रिपोर्ट भेजी, उनमें से कुछ रिपोर्ट के ये हमारे यहाँ पे सैंपल हैं जो आपकी बुक ने दिए हुए हैं, ठीक है। ये आपको आर्काइव्स में मिल सकते हैं, यहाँ पर director of intelligence intelligence headquarter से ये निकाले गए हैं बेसिकली, ठीक है। अब आगे ये तो हमने देखा कि किस तरीके से रिपोर्ट्स के द्वारा जो ये संभाल के रखते थे उससे हमें 250 साल की history का पता लगा। और भी इसके अलावा बहुत सारी चीजें थी, जैसे सर्वे, जैसे सर्वे, ये सर्वे जो होते थे, सर्वेक्षण जो होते थे, ये भी बड़े इंपॉर्टेंट थे। इससे भी हमें पिछले 250 साल की history का बहुत पता लगता है। कैसे सर्वेज बिकम इंपॉर्टेंट, कि जो सर्वेक्षण थे ये भी बड़े इंपॉर्टेंट बन गए। कैसे practice of surveying also became common under the colonial administration. ये जो सर्वे करना शुरू हुआ, आज भी सर्वे होता है, आज भी हर 10 साल में अगर हम देखें पॉपुलेशन सर्वे करते हैं, सेंसस करते हैं, पॉपुलेशन सेंसस, हर 10 साल में हम पॉपुलेशन को गिनने की कोशिश करते हैं। या फिर अगर हम देखें हर थोड़े दिन में हम फॉरेस्ट सर्वे निकालते हैं, वनों को देखते हैं कि कितने वन है हमारे यहाँ पे, कितने पेड़ हैं, कितने एरिया में वन है, कितने एरिया में फॉरेस्ट है। हर कुछ साल में हम टाइगर का सर्वे करते हैं कि कितने टाइगर्स हो गए हैं। तो हर जगह हर तरीके के सर्वेज हम आज भी कर रहे हैं। और ये सर्वे की शुरुआत अगर हम देखें तो हमें कहीं ना कहीं कहां से दिखाई दे रही है, ये बेसिकली अगर हम कहें कि यहां से कॉमन हो गई है। ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन ने आके सर्वे का इतना वो बनाया कि सर्वे बहुत इंपॉर्टेंट है, तो यहां से ये प्रैक्टिस कॉमन हो गई। पहले भी सर्वे होते थे, ऐसा नहीं कि शुरुआत यहां से हुई है, सर्वे पहले भी होते थे। हमें ऋग्वेद में भी या फिर वेदों में भी इसकी कहानी मिल जाती है कि उस टाइम पे भी सर्वे किए जाते थे, लेकिन यहां से प्रैक्टिस ये कॉमन हो गई है। और यहां से अगर हम देखें हर 10 साल बाद ये सर्वे की कुछ कहानी चल पड़ी है, कहीं अलग अलग तरह के सर्वे इन्होंने कराने शुरू किए। तो ये जो सर्वे की प्रैक्टिस है ये यहां पर ब्रिटिश या फिर कॉलोनियल गवर्नमेंट के अंदर कॉमन हो गई है। The British believed that a country had to be properly known. Britishers को ये लगता था कि किसी कंट्री को पहले जान लेना बहुत जरूरी है before it could be effectively administered, कि उसके ऊपर अगर हमें अच्छे से शासन करना है तो हमें उस कंट्री के बारे में जान लेना बहुत जरूरी। ब्रिटिशर्स को क्या लगता था कि अगर हमें किसी कंट्री के ऊपर शासन करना है तो उसके बारे में जान लेना हमारे लिए बहुत जरूरी होता है, पहले हम उसे अच्छे से जान लें तभी हम उसके ऊपर अच्छे से शासन कर पाएंगे। By the early nineteen century detailed survey were being carried out to map the entire country. Early nineteen century यानी वही 1801 से लेकर 1825 के बीच का पीरियड। तो अर्ली नाइनटीन सेंचुरी में अगर हम कहें तो यहां पर क्या किया जाने लगा, डिटेल्ड सर्वे शुरू हो गए। डिटेल्ड सर्वे हो गए और पूरी कंट्री को मैप करने का काम शुरू कर दिया था यहां पर।
पूरे कंट्री को मैप करने का काम शुरू कर दिया था। आप जरा याद करके बताओ कि जो पहला मैप जो हमने इस चैप्टर की शुरुआत में पढ़ा वो कब बना था। थोड़ा सा याद करके मुझे आपको बताना है कि वो कब बना था, ताकि आपका उसका भी रिवीजन हो जाए और किसने बनाया था, ये दोनों चीजें आप बताएंगे, ठीक है। इन द विलेजेस, गांव में रेवेन्यू सर्वेज करवाए गए, ठीक है, कि यहां से कितना पैसा मिल सकता है, तो सरकार ने वहां से रेवेन्यू सर्विस करवा, सर्वे करवाए कि यहां से जो फसल पैदा होती है कितने की फसल पैदा होती है, हम इनसे कितना टैक्स लें, तो रेवेन्यू सर्वे करवाए गांव में। The efforts was to know the topography, वो जो सर्वे में हम क्या करना चाह रहे थे, सर्वे में हम देखना चाह रहे थे कि वहां की जमीन कैसी है, जमीन की सतह कैसी है, वहां की सॉइल की क्वालिटी कैसी है, वहां की फ्लोरा, फ्लोरा, फ्लोरा का मतलब क्या होता है कि वहां के पेड़ पौधे किस किस तरह के उगते हैं वहां पर। फ्लोरा मतलब पेड़ पौधे का जो जगत होता है, वनस्पति जगत, उसे हम कहते हैं फ्लोरा। तो वहां पे पेड़ पौधे कैसे हैं। और फौना, फौना का मतलब होता है जीव जगत, जहां पर जीव जंतु जहां पे पाए जाएं। तो वहां पे जीव जंतु कौन कौन से हैं ये भी उन्होंने सर्वे में करवाया। लोकल हिस्ट्रीज जानने की कोशिश की कि वहां के लोकल लोगों की हिस्ट्री क्या है, वहां का क्रॉपिंग पैटर्न क्या है, वहां पे क्या-क्या फसलें उगाते हैं, किस किस दौरान उगाते हैं, ये सारी चीजें जान के उन्होंने टैक्स लगाना शुरू किया लोगों के ऊपर कि आपके यहाँ पे इतनी फसल होती है, ये आपकी सॉइल क्वालिटी है, इतनी यहाँ पे उग सकती है, तो आपको हमें इतना टैक्स देना है, कि आप इतनी उगा सकते हो तो इतना टैक्स हमें दे देना, क्योंकि आपके पास इतना बचा रहेगा, उससे आप अपना काम कर सकते हो। तो यहाँ पे टैक्स लगाने के लिए इन्होंने कहीं ना कहीं उस जमीन का सर्वे करना, गांव में रेवेन्यू सर्वे हुए। All the facts seen as necessary to know about to administrate the region, ये सारे फैक्ट्स वो थे जो ये इंपॉर्टेंट समझते थे कि अगर हमें यहाँ पे शासन करना है तो इतनी चीजें तो हमें पता होनी ही चाहिए। ये वो फैक्ट्स हैं जो इनको लगता था कि बहुत जरूरी है हमारे लिए जानना, ताकि हम अच्छे से टैक्स कलेक्ट कर पाए, ज्यादा से ज्यादा टैक्स कलेक्ट कर पाए। तो इसीलिए उन्होंने सर्वेज भी बहुत सारे करवाए। From the end of the nineteen century census operations were held every ten years. Nineteen century के खत्म होते होते सेंसस शुरू हो गए और हर दस साल में सेंसस किए जाने लगे। अभी सेंसस के बारे में जो आपकी बुक में नहीं है, थोड़ी सी कहानी मैं बता देता हूं कि ये सेंसस हमने बहुत पहले ही शुरू कर दिए। शुरुआत में अगर हम देखें तो लॉर्ड मायो, लॉर्ड मायो जो उस टाइम पे वायसराय थे, अठारह सौ बहत्तर में उन्होंने सर्वे करवाया। और ये हम कह नहीं सकते कि कंप्लीट सर्वे था, लेकिन सर्वे की शुरुआत अठारह सौ बहत्तर में कहीं देखी जाती है, अठारह सौ बहत्तर में देखी जाती है। उसके बाद अगले ही दस साल के बाद यानी अठारह सौ इक्यासी में कंप्लीट सर्वे करवाया गया। तो फर्स्ट कंप्लीट सर्वे इंडिया में अगर कोई हुआ है तो अठारह सौ इक्यासी में माना जाता है फर्स्ट कंप्लीट सर्वे।
और इसके बाद से हर 10 साल में कंप्लीट सर्वे किया जाने लगा। तो अठारह से बहत्तर से हम सर्वे की शुरुआत मानते हैं। 1881 में फर्स्ट कंप्लीट सर्वे हुआ और उसके बाद हर 10 साल 1891, फिर उसके बाद 1901, 1911, 1921, 31, 41, 61, 71, हर 10 साल में सर्वे होता। अभी 2001 में हुआ था, 2011 में हुआ था, अब 2021 वाला चल रहा है। तो ये सर्वे शुरुआत हुई, ठीक है। तो कहां से शुरुआत हुई ये हमें पता होना चाहिए। ये अपनी बुक में या कॉपी में कहीं पे एक्स्ट्रा चीजें लिख लेना है, बड़ी इंपॉर्टेंट है, आगे हमें बहुत काम आने वाली है। चलो, तो ये एंड ऑफ नाइनटीन सेंचुरी यानी एटीन सेवेंटीज के आसपास ये सब शुरू हो गया। These prepare detailed records of the number of people, और इसमें बहुत डिटेल में कि कितने लोग हैं, लोगों के बारे में पता किया कि कितने लोगों, लोगों की पॉपुलेशन कितनी है, नंबर ऑफ पीपल, यहाँ की पॉपुलेशन के बारे में पता लगा in all the provinces of India, कि इंडिया के जितने प्रोविंसेस है, जितने प्रांत है, वहां पे कितनी कितनी पॉपुलेशन है, सबके बारे में पता किया। नोटिंग इंफॉर्मेशन ऑन कास्ट, उनकी कास्ट के बारे में इंफॉर्मेशन ली, रिलीजन के बारे में लिया, उनके ऑक्यूपेशन के बारे में लिया, क्या क्या लेते हैं। तो सर्वे यहाँ पे शुरू हो गया कि कहाँ कहाँ कितने लोग हैं, क्या करते हैं, किस कास्ट के हैं, किस धर्म के हैं, ये सारी चीजें, ये सारी इंफॉर्मेशन इन्होंने यहाँ पे लेनी शुरू कर दी और यहाँ से हमारा सर्वे शुरू हो गया। There were many other survey, इसके अलावा और भी बहुत सारे सर्वे थे जो इन्होंने करवाए, जैसे बॉटनिकल सर्वे, बॉटनिकल सर्वे वनस्पतियों का अगर हम देखें कि उनका जो सर्वे कराया गया, पेड़ पौधों का जो सर्वे होता है, जूलॉजिकल सर्वे यानी एनिमल्स का जो सर्वे होता है वो जूलॉजिकल सर्वे, वो भी इन्होंने करवाए। आर्कियोलॉजिकल सर्वे, पुरानी चीजों के जो सर्वे करवाए जाते हैं, पुरानी इमारतें हुई, पुरानी चीजें जो मिली उनके सर्वे करवाए गए। एंथ्रोपोलॉजिकल सर्वे, ठीक है, देन उसके बाद फॉरेस्ट सर्वेज, तो बहुत सारे सर्वेज इन्होंने करवाए, बहुत सारे सर्वेज यहाँ पे होने लगे, अलग अलग तरह के सर्वेक्षण यहाँ पर किए जाने लगे। ये क्यों इंपॉर्टेंट थे? यहां से भी तो हमें पिछली history का पता लगता है। जो सर्वे अगर वहां पर रिपोर्ट मिल जाती है, उस सर्वे से हम पता लगा सकते हैं यहाँ पे कितने लोग रहते थे, क्या क्या करते थे, किस किस धर्म के थे, किस किस जाति के थे, ये सारी चीजें हमें उस सर्वे से रिपोर्ट मिली। तो इन सर्वे से भी हमें पिछली history का पता लगता है। ये एक फोटो दिया हुआ है, कस्टर्ड एप्पल प्लांट आपका, ठीक है। Botanical gardens and natural history museum established by British collected plant specimen and information about their uses. जो ब्रिटिशर्स अगर हम देखें, उन्होंने सर्वे के दौरान क्या किया, उनके जो बेसिकली बॉटनिकल गार्डन थे या फिर नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम थे जो कि ब्रिटिशर्स ने बनवाए थे। बॉटनिकल गार्डन क्या होते हैं, जहां पर वनस्पतियों को लगाया जाता है, अलग अलग तरह की वनस्पति को संभाल कर रखा जाता है, ठीक है। तो बॉटनिकल गार्डन्स में और ब्रिटिश हिस्टोरियन हिस्टोरी म्यूजियम में, हिस्ट्री म्यूजियम्स में जो ब्रिटिश ने लगाई थी, इन्होंने अलग अलग तरह के प्लांट उनके स्पेसिमन, उनके अगर हम कहें कि नमूने उन्होंने इकट्ठे किए अलग-अलग तरह के प्लांट्स के, उनके बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी करनी शुरू की। अच्छा, यहाँ पे इतने तरह के पेड़ पौधे हैं, अच्छा इनका यूज क्या है, तो उनके यूज वगैरह के बारे में इन्होंने जानना शुरू किया। लोकल आर्टिस्ट को बुलाया, लोकल जितने भी कलाकार जो या चित्रकार जो होते थे उन्हें बुलाया गया और उनको इनकी पिक्चर्स बनाने के लिए बोला गया। इन जितने भी नमूने वो उन्होंने इकट्ठे किए कि अलग तरह का पेड़ दिखता वो उसका एक सैंपल उठा के ले आते और उसके बारे में पढ़ते, उसके यूज को जानने की कोशिश करते। ये उन्होंने शुरू किया। Historians are now looking at the way such information gathered and what this information reveals about the nature of colonization. और आजकल जो इतिहासकार हैं वो इस चीज को भी पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं कि ब्रिटिशर्स ने इन सब के बारे में क्यों जानकारी इकट्ठी की और उससे हमें history का क्या पता लगा, लगा, लगा सकते हैं। ये सारी चीजें भी आजकल हिस्टोरियंस जानने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा फिगर था, इसमें फिगर 5, तो इसके बारे में हमने देखा। और इसी तरह का मैपिंग और सर्वे ऑपरेशंस जो चल रहे हैं तो उसका एक फोटो यहाँ पर आपका है कि इस तरह से मैपिंग और सर्वे किया जाता था। और इसमें जो बेसिकली अगर हम देखें, हमेशा चित्रकार किसी चीज के ऊपर फोकस करता है। यहाँ पे आपको किस चीज के ऊपर फोकस लग रहा है तो आपको पता लग जाएगा कि देखो कितने सारे इंस्ट्रूमेंट सामने रखे हुए हैं, तो कितने वैज्ञानिक तरीके से ये सर्वे कर रहे थे, इससे हमें यह पता लगता है कि कितने वैज्ञानिक तरीके से, कितने साइंटिफिक तरीके से ये सर्वे को कर रहे हैं, तो कितने अच्छे से कर रहे थे, यानी उस सर्वे की इंपॉर्टेंस क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हो कितने मतलब अलग-अलग तरह के यंत्र यहाँ पे लिखे हुए हैं, रखे हुए हैं, जिससे वो सर्वे कर रहे हैं। तो इसकी इंपॉर्टेंस का हमें पता लगता है कि देखो कितना मटेरियल यहाँ पे इन्होंने यूज किया इसको करने के लिए। अब हमने देखा कि 250 साल की history को पढ़ने के लिए ऑफिशियल रिकॉर्ड, ऑफिशियल सर्वे, ये देखा। लेकिन क्या सारी history का हमें इससे पता लग जाएगा? नहीं, बहुत सारी चीजें हैं जो हमें इनसे नहीं पता लगती। ऑफिशियल रिकॉर्ड से या फिर ऑफिशियल सर्वेज से हमें बहुत सारी चीजें हैं जो हमें नहीं पता लगती, क्योंकि वो तो सिर्फ वही बात बताएंगे जो उनके लिए सही थी, जो उन्हें लगता है कि उनके बारे में सब लोग बाद में वाहवाही करेंगे कि अच्छा इसने ऐसा अच्छा काम किया था, चलो इसके बारे में लिखते हैं। तो उन्होंने सिर्फ अपने हिसाब से स्टोरी लिखी, लेकिन स्टोरी पूरी नहीं होती इससे। उन लोगों का क्या जो, जो सरकारी विभागों में नहीं थे, उनके बारे में कैसे पता लगे? उन लोगों के बारे में कैसे पता लगेगा जो मजदूर वर्ग से हैं? तो उन लोगों के बारे में ये ऑफिशियल रिकॉर्ड हमें नहीं बताते। तो इनके बारे में पता लगने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? तो हम सबसे पहले तो ये देखें कि इनके ये हमें क्या-क्या नहीं बताते। What official records do not tell, ये जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स हैं, ऑफिशियल अगर हम देखें सर्वे हैं, ये हमें क्या-क्या नहीं बताते। From the vast corpus of records we can get to know a lot. ये जितने भी बड़े-बड़े रिकॉर्ड्स जो ब्रिटिशर्स ने बनाए, इससे हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है, बहुत सारा इंफॉर्मेशन मिलती है कि उनका प्रशासन कैसे चलता था। But we must remember that these are official record. लेकिन हमें ये याद रखना चाहिए उनको पढ़ते हुए कि ये ऑफिशियल रिकॉर्ड्स हैं।
ये सब सरकारी रिकॉर्ड्स हैं। They tell us what the official thought, वो हमें सिर्फ वही बताते हैं जो ऑफिशियल सोचते थे, जो वो उनके सरकारी अधिकारी सोचते थे, ब्रिटिशर्स अधिकारी जो सोचते थे। तो उन लेखों, उन, उन डॉक्यूमेंट्स में, उन लेटर्स में हमें सिर्फ वो पता लगा कि उनकी सोच क्या थी, what they were interested in, वो किस चीज में रुचि रखते थे, and what they wish to preserve for posterity. Posterity क्या होता है? प्रोस्टेरिटी का मतलब होता है फ्यूचर जनरेशंस, कि वो सिर्फ वही चीजों को संभाल के रखते थे जो वो चाहते थे कि आने वाली फ्यूचर जनरेशंस को पता लगे। तो उन चीजों का क्या जो उसके अलावा भी होती थी, जो वो नहीं चाह रहे थे। तो यहां पे तो सिर्फ हमें वो क्या सोचते हैं, ब्रिटिशर्स अधिकारी क्या सोचते थे, वो क्या करते थे, और वो जो बाकी फ्यूचर जनरेशंस के लिए बचा के रखना चाहते हैं, ये तो हमें इससे पता लग गया। लेकिन इसके अलावा भी तो history है। These record do not always help us understand what other people in the country felt. और ये जो रिकॉर्ड हैं ये हमें ये नहीं बताते कि कंट्री के बाकी लोग क्या सोचते हैं। And what lay behind their actions, और जो भी ब्रिटिशर्स ने एक्शन लिए उसके पीछे उनकी क्या मंशा थी वो हमें नहीं बताते, क्योंकि उन्होंने तो लिख दिया कि हम ये एक्शन ले रहे हैं, लेकिन उसके पीछे एक्चुअल वजह क्या है वो हमें नहीं पता लगती इन रिकॉर्ड से। तो उसके लिए हमें कहां जाना पड़ेगा? फॉर that, उस चीज के लिए we need to look elsewhere, हमें और कहीं देखना पड़ेगा कि इसके रीजन क्या थे जो उन्होंने एक्शन लिए, क्यों लिए। वो तो सिर्फ अपने, अपनी, अपने हिसाब की कहानी बताएंगे कि हमने जो किया सही किया, लेकिन एक्चुअल में सही है कि नहीं बाकी लोगों से भी तो पूछना पड़ेगा। तो इसके लिए ये history जानने के लिए हमें कहीं और जाना पड़ेगा। When we begin to search for these other sources, और जब हम इन दूसरे सोर्सेज को ढूंढना शुरू करें, we find them in plenty, हमें ये भी बहुत सारे मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऑफिशियल रिकॉर्ड हमें, हमें ये भी बहुत सारे मिलते हैं, क्योंकि अब हमारे पास बहुत सारे न्यूज़पेपर आ गए हैं, बहुत सारे प्रिंटिंग प्रेस आ गई है, बहुत सारे लोगों की आत्मकथाएं हैं। पिछले ढाई सौ, ढाई सौ सालों का रिकॉर्ड हमारे पास बहुत सारा मिल जाता है। Though they are more difficult to get than official records. बेशक से कि वो ऑफिशियल रिकॉर्ड से, ऑफिशियल रिकॉर्ड हमें आसानी से मिल जाते हैं, ये मिलने थोड़े मुश्किल हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये कम है, ये भी बहुत सारे हैं, ये भी हमें मिल जाते हैं। We have diaries of people, हमें उस टाइम पे जो लोग रह रहे थे उनकी डायरीज, डायरीज मिल जाती हैं। Accounts of pilgrims and travellers, जितने भी तीर्थ यात्रा पे निकलते थे या जितने भी यात्री होते थे, तो उन्होंने जो अपने, अगर हम कहें याद में जो कुछ भी लिखा होगा कि हम यहाँ यात्रा करने गए, हमें ये दिखाई दिया, तो उनकी वो चीजें मिल जाती हैं। ऑटोबायोग्राफीज ऑफ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज मिल जाती है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज जितनी भी थी उनकी आत्मकथा में लिखी मिल जाती है। And popular booklets that were sold in the local bazaar, local बाजार में जो लोकल बुक्स जो मिलती थी वो मिल जाती हैं, और उससे हमें बाकी कहानियों का भी पता लगता है। सिर्फ एक कहानी से हम पता नहीं करते, हमें बाकी चीजें भी इन चीजों से पता लग जाती है कहीं ना कहीं।
ये बेसिकली एक फोटो देख सकते हैं आप, जो बेसिकली क्या था, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति में विद्रोह जो हुआ था उसका फोटो है। इस फोटो में चित्रकार ने क्या दिखाया है और इससे हमें क्या सीख मिलती है। बेसिकली अगर आप इसे पढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं है कि जो भी इमेज है, किसी भी इमेज को अगर हम देखते हैं तो उसे हमें सिर्फ जो चित्रकार दिखाना चाहता है वो नहीं देखना, उसके पीछे की कहानी भी देखनी है। यहां पर इस चित्र में जितने भी विद्रोही थे, या फिर अगर हम कहें कि हमारा स्वतंत्र, हमारी इंडिपेंडेंस के लिए जो लड़े, 1857 को फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोला जाता है, तो उस टाइम पे जो लोग लड़े उस उन विद्रोहियों को या फिर उन, उन, उन लोगों को इस पिक्चर में क्या दिखाया गया है। इस पिक्चर में दिखाया गया है कि जो लोग आजादी के लिए लड़ाई कर रहे हैं या फिर जो लोग विद्रोह कर रहे हैं, ये लोग लूट रहे हैं सबको। इन्होंने पिक्चर ही बदल दी। इन्होंने ये बताया कि ये लोग क्या कर रहे हैं, image need to be carefully study for what they project the view point of, of those who create them. क्योंकि इमेज को हमें ध्यान से देखना पड़ता है, क्योंकि इमेज हमें सिर्फ वो दिखाती है जो इसको बनाने वाला दिखाना चाहता है। यहां पर जैसे हम देखें, this image can be found in several illustrated book produced by British after the अठारह सौ फिफ्टी, eighteen fifty seven rebellion, कि ये जो इमेज है जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद कई ब्रिटिशर्स की बुक में छपी, यह हमें क्या दिखाना चाहती है। This caption at the bottom says mutinous sepoy share the loot. इसके नीचे जो कैप्शन लिखा है इसने क्या लिखा कि mutinous sepoys share the loot, कि ये अपना लूट का माल जो है उसको बांट रहे हैं, लूट रहे हैं। जितने भी म्यूटिनर्स हैं, जितने भी बगावत करने वाले हैं, जितने विद्रोह करने वाले हैं, ये कहीं ना कहीं लूट का माल यहां पर पाने की कोशिश कर रहे हैं। तो British representation rebel appear as greedy. तो ब्रिटिशर्स ने हमारे जो जितने भी विद्रोही थे, जो भी आजादी के लिए लड़े, उनको क्या दिखाना चाहा कि वो ग्रीडी थे, लालची थे, विशियस थे यानी कि दुष्ट थे, ब्रूटल थे यानी कि बेरहम थे। उन्होंने किसी को नहीं छोड़ा, सबको लूटने की कोशिश की। You will read about the rebellion in chapter 5, और आप इस रिबेलियन के बारे में चैप्टर 5 में भी पढ़ेंगे। तो इस चैप्टर को जिसको हम बोलते हैं कि हमारे स्वतंत्रता संग्राम में ये लड़े, हमारे लिए लड़े, इसको ब्रिटिशर्स क्या बताते हैं कि वो बड़े लालची थे, वो बड़े दुष्ट थे, वो बड़े बेरहम थे। और इस पिक्चर में भी इसी तरह की चीजें दिखाने की कोशिश की गई है। तो इसीलिए जब भी कोई पिक्चर पढ़नी है तो उसको उस व्यू पॉइंट से नहीं देखना है जिस हिसाब से हमें दिखाया गया है। तो यहां पर ये जबरदस्ती ब्रिटिशर्स पेंटर्स के द्वारा दिखाई गई पिक्चर है कि किस तरीके से ये लोग खराब थे, लेकिन वो लोग अच्छे भी हो सकते हैं अगर हम history को दूसरे तरीके से पढ़ें। तो ये सिर्फ देखने का नजरिया है कि हम history को किस चश्मे से देखते हैं, उसी हिसाब से हमें history दिखाई देती है। ठीक है, तो ये यूरोपियंस ने जो history लिखी वो अपने हिसाब से लिखते हैं, हम जब history लिखते हैं तो अपने हिसाब से लिखते हैं। तो ये सब थोड़ा सा देखने का नजरिया होता है। तो आज की क्लास का टाइम हो गया है, तो आज की क्लास हम यहीं करते हैं, खत्म करते हैं। अगली क्लास में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.